तो हमने अभी semiconductor जो किये उसमें एक क्या intrinsic, pure, एक क्या n-type, एक क्या p-type intrinsic में ये सीखा था कि अगर इसके पास माल लो कुछ electrons है, माल लो ये valence band है और ये conduction band है, इसके पास कुछ electrons है, 0 Kelvin पर ये state है, आपने temperature बढ़ाया तो electrons, कुछ electrons कहाँ पर चले गए, conduction band में चले गए, ये चले गए, तो कितने electrons है conduction band में, 3, कितने holes हैं, valence band में, 3, तो 3 सीटे create हो जाएंगी इसमें, तो इसका मतलब intrinsic के अंदर number of electron density and hole density की amount exactly क्या होती है, same, ये हमने कर लिया, अब बात करते हैं end type, semiconductor में, ये चार electron तो अलड़ी आपके पास हैं है, ये तो हैं है, अब ऐसी के लिए क्या कि आपने, यहां पे आपने end type में, एक donor energy state बना रखी थी, जिसमें आपने आपके doping ने, चार doping से, चार electron को ऐसे donate कर रख है, अब मान लो, ये 0 Kelvin की situation है, आपने temperature बढ़ा दिया, सबसे पहले ये ऊपर भाग जाएंगे, ये एक, दो, तीन और चार, और यहां hole भी नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि ये कौन सा atom का पार्ट थे, ये तो अलड़ी donate करने की वज़े से free to move है, तो ये तो वैसी गूमरे थे, तो ये सबसे वहले कंडक्शन बैंड में गए, फिर कुछ electron नीचे से भी चले गए, ये देखो, कुछ electron यहां से भी चले गए, तो कुल मिला के कितने electrons हो गए, इसमें कंडक्शन बैंड में, छे electrons और इसमें holes कितने create हुए, सिरफ और सिरफ दो holes, तो चेक कर रहे हो, इसके अंदर holes और का अमाउंट सेम है, इसमें 2 पेंट डालने की वज़े से, इलेक्ट्रों ज्यादा मिलेंगे और holes इसमें कम मिलेंगे, तो यानि की electron density conduction band की hole density से इसमें बढ़ी है, इसमें बराबर है, इसमें electron density बढ़ी है, hole density चोटी है, तो इसमें current दोड़ेगा, इस semiconductor में, तो electron ज्यादा दोड़ेंगे, free electron and holes कम है इसमें, तो electronic current ज्यादा होगा, hole current इसमें कम होगा, तो क्या मैं यह बोल सकता हूं, कि इसके अंदर end type में, majority carriers, majority carriers क्या है, electrons है, and minority liability carriers, minority carriers कौन है, holes है, To majority cluster electrons है and minority carrier holes है, So majority current किसके is karton कहें allora minority current किसके is helps. What a point clear ? इसमें बराबर — करण है, इसमें electron की quantity quantity , density जाद है इसमें holes की density कम है लेकिन अगर आप P-type की बात करते हैं तो P-type में ये चार electron तो already present ही है बात ही खतम हो गई अब इसके अंदर यहाँ पर एक donor energy state भी है जहाँ पर already दो bench लगा रखे हैं मेन दो hole तो लगाई रखे हैं हमने dopant ने create कर दिये थे hole this में तो दो hole तो dopant create कर गया 0 Kelvin पर temperature बढ़ गया जब temperature बढ़ा तो ये ये और ये electron ऊपर चड़ गए तो कितने electron हो गए तीन electron हो गए लेकिन अपनी जगा तीन hole create कर गए कितने holes हो गए 5 holes हो गए तो P-type में hole density बढ़ी है as compared to electron density तो क्या यह point clear है यहां तक तो इसके अंदर क्या मैं लिख सकता हूं कि Majority Carriers Majority Carriers कौन है holes है and Minority Carriers कौन है इसमें electrons है तो ये अपने याद रखने है क्योंकि ये common word है हम use करेंगे Majority Carriers and Minority Carriers